मुवी स्टार्ट होते ही हमें दिखाया जाता है कि कुछ अजीबो गरीब किसम की लोग एक लड़की पर रिचुल कर रहे होते हैं और वो कोई आम रिचुल नहीं बलके डिमॉनिक रिचुल परफॉर्म कर रहे होते हैं अब तक उस वाकिय को 5 साल हो चुके थी लेकिन अभी तक वो उसके शोक से वाहीं नहीं आ रहे हैं और यही वज़ा थी कि अक्सर उसे बुरे-बुरे खुआप आया करते थी इस लड़के का नाम Gloria होता है जो अपने मदर रुट के साथ रहती है Gloria थी यह girlfriend, John भी होती है हलांकि यह Gloria की मदर उसके इस relation से खुश नहीं थी लेकिन फिर भी Gloria और जोन एक दूसरे के काफी close थी पिर हमें दिखाया जाता है कि Gloria जोन के साथ ठाइरपिस सेशन अटेंड कर रही होती है और वहाँ पर जबकि एक ओरत अपने उपर किये गए अपने husband की जुलम को बता रही होती है तब जोन उसे कहती है कि हर बात को God पर नहीं चोड़ा जाता और तुम्ही अपने husband पर वही जुलम करना चाहिए और अपना revenge लेना चाहिए जोन जोकी nature से काफी aggressive होती है और अपने उसे का इजहार करती है Gloria और जोन बैट पर लेटे होती है और जोन उसे उसकी आने वाली anniversary का एक necklace गिफ्ट करती है और जोन गलोरिया को उसकी घर के पास चोड़ कर वापिस चली जाती है तब ही वापर Gloria को एक आदमी kidnap कर लेता है और जब Gloria को होश आता है तो वो देखती है कि उसकी van में वो जंजीरों से बंदी होई है Gloria किसी तरह अपनी mobile की तरफ बढ़ती है और अपनी मदर को call करती है इससी दुरान वो kidnapर Gloria को देख लेता है और उसे faint medicine से फिर से बेखोश कर दी था बेखोश होने से पहले Gloria की चीफ उसकी मदर के phone तक पहुँच जाती है बेखोश होने से पहले Gloria उसकी नेपर की हाथ पर वो ही demonic sign देख लेती है जो उस demonic group के हर member के हाथ पर बना हुआ हुआ को के नेपर Gloria को city से काफी दूर जंगल में कैबिन में लेकर जाता है फिर जोन उस location पर पहुँच जाती है जहां जोर और Gloria लगों को food supply करते है Gloria वहां पर मुझूद नहीं होती जिसकी वज़ासे उसकी mother को call कर देती है दूसरे तरफ Gloria की mother जो उसे पूरे घर में ढूंड चुकी होती है और उसके ना मिलने पर वह बुरी wise message सुन लेती है जिसमें Gloria की चीख होती है फिर ये दोनों police से Gloria के किर्णाप होने की बाते करते हैं और John Gloria की missing होने में उसकी mother से भी ज़्यादा परिशान थी तो वह एक aggressive tone में police officers को Gloria को ढूनने को कहती है और खुद भी इस बात का decision देती है कि वह भी Gloria को ढून देगी वह church में बहुत सारे लोगों को इकठा करती है और उनके जरीए Gloria को ढूनने का फैसला करती है और जब खत्रा खत्म होगा तो वह उसे यहां से अजाद करती है लेकिन Gloria को उसकी बातों के कोई समझ नहीं आ रही हो फिर कुछ time गुजरने के बात Gloria उस आदमे से बुचते है कि वह उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा है वह कहता है कि 5 साल पहले जब तुम पर रिचुल हो रहा था तब मैंने तुम्हें देखा था तब मुझे यह बार ठीक नहीं लगी थी और जब सब लोग अपना गला काट कर जान दे रहे थी उस दुरान मैंने गला काटने का ट्रामा किया था उसने सुसाइड नहीं किया और वहां से भाग गया और फिर से कहता है कि यह सब मैं तुम्हें बचाने के लिए कर रहा हूं और फिर उसके प्नैपर को यह उसी नेशन आना शुरू हो जाते है जिसमें वह देखता है कि ग्लोरिया उसे सिडियोस कर रही है फिर जब वह भूश में आता है तर वह दिखता है कि ग्लोरिया की तव Liya की तवीख्राब हो और जादा होते जा रहाए हृती थी तभी तुस्री तरह पुलिस का ग्लोरिया था हिर वही नेटलेस मिल जाता है जो जो जौनने उसी गिफ्ट दिया था जॉन भी ग्लोरिया की मीसिंग पॉस्टर हर जगा लेकर जाती है और लोगों से उसके बारे में पूछती है अब ही एक लड़का उसे कुछ बताने से मना कर दीता है जिससे वो घुसे में आ जाती है और चाकू निकाल की उसकी गले पर रख कर पूछती है ग्लोरिया को वही डी मॉनिक ग्रुप नजर आता है और वह काफी ढर जाती है पुके ड़नेपर ग्लोरिया को संभालकर उसे होश मिलता है और उन दोनों को ही झाल्यूसिनिशन होना शूरू हो जाता है और वो फिर से ग्लोरिया को कहता है कि तुम्हें सन्राइस तक यहां रहना होगा, तुम्हें यहां पर सेफ हो, उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा रुट कॉल करके जोन को बुलाती है जहां पर वो पुलिस आफिसर भी होता है वहां ग्लोरिया की हालार बुरी से बुरी होती जा रही थी और वो किटनैपर से उसका नाम पुछती है, तब वो कहता है कि मेरा नाम थॉमस है और वो पुछती है कि उसके साथ ही क्या हो रहा है और इस मकसद को सामने रखते हुए उन लोगों ने Gloria को अपना source बनाया है जिस पर वो कहती है कि वहाँ पर तो सब लोगों ने अपने जान दे रही थी जिस पर वो कहता है कि सब ने अपने जान नहीं दे और यहां पर एक बड़ा रास खुलता है वो यह है कि जॉन वे उस शेतानी ग्रूप की मेंबर थी और वो Gloria से प्यार नहीं करती थी बलके वो लोकस्ट मून जो कि आज की रात थी उस रिच्वल में शामिल होकर Gloria को अपना सोर्स बना कि वो शेतान को दुनिया में लाना जाती थी और यही वज़ा है कि वो एकने दिल्चस्पी से Gloria को ढूंड रही हो Gloria की बैक में पेन होता है Abidon को देखकर Thomas काफी डर जाता है और भी रचानक से वो देखता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं है और इसकी वज़ा है कि जब उस पर रिचुल किया गया था तब ही से शेतानी असर उसके उपर मुझूद है और यही वज़ा है कि Gloria के अंदर जो शेतान है और उस van के driver के चेरे पर जहने का निशान था और जिस direction में वो गया है वो उसका भी बता देता है यह सुनकर John पॉरन समझ आती है और वो अपने friend के साथ उसी direction में चल पड़ती यह खिकत सामने आती है कि Thomas John का भाई होता है और जिस cabin में Gloria को लेकर आता है वो उनका family cabin होता है Gloria Thomas को कहती है कि वो John से मिलना चाहती है तब ही Thomas उससे सब बाते बता देता है और यह भी बताता है कि Gloria नहीं उसका face दिलाया था और उसके पाउं को तुरवा दिया था और कहता है कि John तुमें ही डून रही होगी क्योंकि और वो ही चाहती है कि Abidon इस दुनिया में आ जाए और sunrise की होने से पहले यहां से निकलना किसी खत्री से खाली नहीं हो सब Gloria जब cabin में गेली होती है तब वो शेतान Abidon को देखती है और वो से देखकर डर जाती है वो वहां से भागती है और आकर थोमस को बताती है थोमस वापित उसे cabin में लाता है और वो देखता है कि Gloria के बाल जढ़ते जा रहे है और उसके बैक में जो दो गोल बने थी वहां से भी विंक्स बाहिर आ रहे है और वो फॉरन समझ जाता है कि उसके अंदर जो शेतान डाला गया था अब वो बाहिर आ रहा है यहां पर थोमस ग्लोरिया को मारने का फैसला करता है लेकिन उसकी इतनी बुरी हाला देखकर वो उसे गोलीम नहीं मार पा रहा हुता तबी ग्लोरिया के अंदर जो शेतान था वो उसे बोलता है कि जब मेरा रीबॉन होगा तो सबसे पहले में तुम्हारी ही सोल लोगा यह कहकर वो शेतान थोमस पर हैवी हो जाता है और उसे उसकी जलने की विजिन देखाकर काफ़ी डराता है भिर वो ग्लोरिया के पास आती है और अपना रिच्वल स्टार्ट कर देती है ग्लोरिया की हालत काफ़ी पूरी हो चुकी ठी के पूरियों धी और थोमस को भी होश आ जाता है थोमस जों को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है लेकिन उसकी एक बीनहीं सुरती और वो जवाब देती है कि मैं इस बात को फिल कर सकती हूँ कि उसका शेतान एबड़न इस दुनिया में आ रहा है और वो अपने शेताने वर्ड्स बोलना शुरू कर देती है जिससे सारे शेताने ग्रुप की सोल्स वहां पर पहुँ जाती है और जैसे जैसे जोन मंतर पढ़ती रहती है वो शेतान स्ट्रोंग होता जाता है और गलोरिया पर हैवी होता जाता है तॉमस दर्वाजा तोड़कर जोन को रोकने के लिए अंदर आता है लेकिन इस बार भी वो शेतान उसके माइन पर अपना कबजा करके उसे विजिन दिखाता है और इसी दुरान जोन के उस मंतरों की वज़े से और शेतानी सोल्स की वज़े से शेतान वहाँ पर आ ही जाता है थॉमस जोन को रोकने के लिए उसे मार दीता है और वहाँ पर सब सुकून हो जाता है Thomas Gloria को वहां से लेकर बाहिर आता है जहां पर Sunrise हो रहा होता है Thomas Gloria को कहता है कि मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था ना कि मैं Sunrise होने तक तुम्हीं बचा लूँगा और Gloria को होश आता है तो वो जिन्दा होती है Thomas उसे जिन्दा देख काफी खुश हो जाता है Gloria उसे कहती है कि मैंने भी कहा था कि मैं सबसे पहले तुम्हारी ही जोलूँगा और वो से मार डालती है और Gloria शैतान की तरह ही धाड़े मारने लगती है और शैतान एबड़िया की तरह उसके विंक्स बाहिरा जाते है और यहां यह बाट क्लेय हो जाती है कि Gloria गलोरिया नहीं रही बलके वो शेतान Abidon में convert हो जाए और Abidon Abils का Angel माना जाता है Abidon को Destroy की तरह ही प्रिस्क्राइब किया जाता है कि वो तबाही मचा देता है और वो लॉक्रस का भी मालिक होता है उन ट्रिडियों का जो एक जून की सूरत में हमला करती है Abidon की body एक घोड़े की तरह है उसका face इंसानों जैसे है और बाल लड़कियों जैसे सब मिला करिए कि वो बहुत ही खतरनाक किसम का शेतान है और वो इतना खतरनाक है कि डेमन भी उसे डरते है यहाँ पर हमें शेतान Abidon की बारे में काफी कुछ पता चल जाता है और इसके साथ ही movie end हो जाती है